अद्रक और शहद मौजूद होता है और इन दोनों के मिश्रण को साथ मिलेना शरीर के लिए बहुत ही फाइदेमंद होता है क्योंकि इन में औशधिय गुड़ पाए जाते हैं अगर आपको पता नहीं है कि कब इन दोनों का साथ में सेवन किया जा सकता है तो आज हम आपको उसी के बारे में बताते हैं अद्रक और शहद का मिश्रण पाचन ठीक रखता है ऐसा माना जाता है कि इसे खाने से पाचन शक्ती को बढ़ाने में मदद मिल सकती है आपको बस एक चमच अद्रक और शहद का जूस आपके पेट सम्बंधी समस्याओं के लिए लेना चाहिए लेकिन अगर ये फिर भी ठीक नहीं हुआ तो एक डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है अद्रक और शहद सर्दी खांसी के घरीलू उपचार के तौर पर इस्तिमाल किया जाता है क्योंकि इन में औशिधे गुड मौजूद है तो ये सर्दी खांसी और जुकाम की समस्या से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं और इसके जोखिम को भी कम कर सकते हैं अद्रक और शहद का मिश्रण आपके इम्यून सिस्टम के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि ये आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को बूस्ट करता है ये शरीर की वाइट बलड सेल्स के बनने की प्रक्रिया को भी बढ़ा देता है जिसे बॉडी की प्रतिरोधक शमता बढ़ जाती है अगर आपको उल्टी और मतली की समस्या है तो ये आपकी मदद कर सकता है उल्टी और मिचली का अनभव होने पर इस मिश्रण को जरूर ले अगर आप सोच रहे हैं कि इसे कैसे बनाएं तो बता दे कि आप अद्रक को पीस कर इसका रस निकाल ले और फिर इसमें एक चमत शिहद मिलाएं और इसका सेवन कर लें है ना बहुत आसान और फाइदे मंद